Hello hello everyone, welcome back to my channel, welcome to another new blog. आज है दिन मंडे और अभी मॉर्निंग का टाइम है। अभी से मैं अपना ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। आशा करती हूँ कि आप सब लोग जहाँ कहीं भी है सुरक्षित है और ठीक ठाक है। तो चलिए आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ कर दीजिए और पास में जो बेल आइकन है वो भी क्लिक कर दीजिए। तो सुबह सुबह जो है मैं किचन से अपना ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। यहाँ पर मैं अपने हस्बैंड के लिए बना रही थी ओ तो मेरा तबीयत जो है थोड़ा सा बेटर है, बट इनका कल रात से जो है तो थोड़ा सा ख़राब हो गया है। अभी सीजन चेंज हो रहा है, लगता है इसके वजह से जो है पेट का कुछ प्रॉब्लम हो गया है। तो अभी देखिए ओ जो है बन के रेडी हो गया है। तो चलिए उनके पास चलते हैं। मैं थोड़ा सा चेक कर रही थी ठीक ठाक हुआ है या नहीं।
ওঠো ওঠো ওঠো, এই নাও তোমার ওআরএস নাও। बेचारा का तबीयत हो गया खराब। तो मेरा तबीयत थोड़ा सा ठीक हुआ और इनका तबीयत फिर खराब हो गया। বাবা কি হয়েছে একদিনে? হুম?
तो इनको ओ आर एस दे के मैं आ गई थी डाइनिंग पे और अभी जो है मैं वेजिटेबल्स निकाल रही हूँ क्योंकि अभी ब्रेकफास्ट बनाना है। तो आज ब्रेकफास्ट में जो है डोसा बनेगा और उसके साथ सांभर बनेगा। तो कल रात को, सॉरी रात को नहीं, शाम के टाइम में ही जो है मैंने डोसा का बैटर रेडी करके रख दिया था। बीटू ना बहुत दिन से जिद कर रहा था कि मामी मुझे डोसा खाना है, डोसा खाना है। और इनका तबीयत जो है शाम में ज़्यादा ख़राब नहीं था, रात से ख़राब हो गया है। तो मैं सोच रही थी इनको कुछ हल्का फुल्का सा ब्रेकफास्ट में दे दूँगी और मेरे और बेटू दोनों के लिए मैं डोसा बनाऊँगी। तो यहाँ पर देखिए मैं एक एक करके वेजिटेबल्स निकाल रही हूँ। तो मेरा जो है ये जगह थोड़ा सा छोटा है तो इसके लिए जो है फ्रिज को इधर उधर हिला के मुझे बाहर करना पड़ रहा है। और मुझे मतलब मैं ही रखी थी कल को कल ये वेजिटेबल्स वगैरह बट अभी जो है इधर उधर हो जाता है। कभी कभार बेटू को मैं लेने के लिए बोलती हूँ तो इधर उधर कर देता है, इसलिए मुझे ढूंढना पड़ रहा था कहाँ पर क्या क्या है। तो चलिए वेजिटेबल्स जो है मैंने बाहर कर दिया था और अभी फ्रिज को भी जगह पर सेट कर दूँगी। तो फ्रिज ने मैंने बंद करके रखा था, थोड़ा सा डर लगता है कि इलेक्ट्रिक से जो है तो कहीं कुछ हो ना जाए इसके वजह से। तो इधर उधर मैं जो है फ्रिज को हिला रही थी इसलिए। तो अभी देखिए मैं कद्दू काट कर रही थी और बाकी का जो है जितना सारा वेजिटेबल्स मेरे पास था वो लेके आ गई थी। तो पहले सब कुछ फटाफट मैं काट कर लूँगी। तो अभी शायद आठ या साढ़े आठ के करीब हो रहा था टाइम और मेरा घर पे जो है झाड़ू लगाना हो गया था, बट पोछा अभी तक बाकी था। और ये सांभर जो है मैं ज़्यादा करके बना दूँगी क्योंकि दोपहर में जो है लंच पे भी राइस के साथ हो जाएगा और अभी ये डोसा के साथ भी बन जाएगा। तो मैं इस तरह से ही करती हूँ, जिस दिन आ, मतलब ब्रेक ब्रेकफास्ट में इस तरह का कुछ बनाती हूँ तो ज़्यादा करके बना देती हूँ, तो लंच पे ज़्यादा प्रेशर नहीं पड़ते हैं और टाइम पे भी हो जाते हैं काम और साथ ही साथ जो है आ, मतलब एक ही साथ हो जाते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो है मैंने एक प्रेशर कुकर ले लिया था और अरहर दाल को जो है मैं पहले से भिगो के रखी थी।
एक घंटे के करीब। और अभी मैंने एक गिलास पानी ऐड कर दिया है। उसके साथ जितने सारे वेजिटेबल्स मैं काट करके रखी थी, जितने पास मैंने अवेलेबल था तो वही ऐड कर दिया है। अभी टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट ऐड कर दूँगी। उसके बाद जो है यहाँ पर मैंने थोड़ा सा जो है मिर्चा पाउडर ऐड कर दिया था, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर एंड जीरा पाउडर। तो अभी जो है मैं लीड ऑफ़ कर दूँगी और उसके बाद तीन से चार सीटी में लगा दूँगी। तो देखिए यहाँ पर जो है डोसा का बैटर मैंने रेडी करके रखा था कल रात को ही, पूरा एकदम फर्मेंट हो गया है। तो अभी मैं थोड़ा सा सॉल्ट ऐड कर दूँगी। तो ये राइस और दाल भिगो के मैंने रखा था, उसके बाद जो है चार घंटा बाद मैंने मिक्सी में पेस्ट कर लिया था। तो देखिए बैटर जो है हमारा बिल्कुल हो गया है रेडी। और बेटू को से बोल रहा था कि मम्मी को बनाऊँगी और बनाऊँगी। इस तरह का जो है खाना है बेटू को बहुत ही पसंद है। तो देखिए बैटर हमारा बिल्कुल हो गया है रेडी। मैं आप लोगों को दिखा रही थी इस टाइप का रहेगा। तो इसके बाद देखिए यहाँ पर मैंने जो है एक फ्राइंग पैन बिठा दिया था और थोड़ा सा मैंने ऑयल ब्रश कर लिया था और अभी जो है बैटर को मैं चारों तरफ़ स्प्रेड कर दूँगी जैसे डोसा पकाते हैं। तो ये डोसा जो है मुझे बहुत अच्छे से नहीं आता है बट खाने का टाइप बन जाते हैं। तो देखिए अभी मैं इसको थोड़ा सा ढक के पकाऊँगी दो मिनट, दो तीन मिनट और उसके बाद यहाँ पर देखिए एक साइड में हो गया था तो आप लोगों को दिखा रही थी। तो देखिए डोसा जो है हमारा बनके हो गया है रेडी और यहाँ पर जो है दाल भी बॉइल्ड हो गया था। तो अभी देखिए मैं दाल को छौंक दूँगी। तो इसके लिए सबसे पहले ऑयल पे मैंने दे दिया है दो सूखा मिर्च और उसके बाद मैं ऐड कर दूँगी यहाँ पर राई। तो राई जब गर्म हो जाएगा, यहाँ पर मैं ऐड कर दूँगी करी पत्ता। तो देखिए, यह हो जाने के बाद मैं यहाँ पर दाल ऐड कर दूँगी। तो दाल ऐड करने के बाद थोड़ा सा मैंने पानी भी ऐड किया था क्योंकि ये मुझे थोड़ा सा घना लग रहा था। और अभी देखिए मैं ऊपर से ऐड कर रही थी इमली का फल। तो अभी जो है सांभर मसाला ऐड कर दूँगी। तो सांभर जो है बिल्कुल बन के हो जाएगा रेडी। तो देख, चलिए आप लोग भी आ जाइए फटाफट हम लोग के साथ ब्रेकफास्ट करने के लिए। तो सच में ये ब्रेकफास्ट जो है समर में स्पेशल खाने में अच्छा लगता है, बहुत ही हर टाइम ही अच्छा अच्छा लगता है, बट समर में और भी अच्छा लगता है। आ, ये जो खट्टा दाल है ना वो बहुत ही पसंद है हम सबको ही। तो ये खट्टा दाल जो है राइस के साथ भी खाने में अच्छा लगता है बहुत ही। तो चलिए अभी मैं मेरे और बेटू दोनों के लिए ब्रेकफास्ट ले लिया था। तो चलिए ब्रेकफास्ट करने के बाद जो है फिर आप लोगों से मैं बातें करती हूँ।
हे गाइस तो हम सबका ब्रेकफास्ट हो गया था। मैं और बेटू तो डोसा खाए थे और हस्बैंड थोड़ा सा मुड़मुड़ा खाए थे। मुड़मुड़ा का जो पानी है वो ही पिया था। वो पानी में भिगो के तो थोड़ा सा सल्ट दे के तो बचपन से हम लोग मतलब सुनते आ रहे हैं कि मुड़मुड़ा का पानी जो है पेट के लिए बहुत ही हेल्पफुल होते हैं। तो हम लोग को, को भी जब तबीयत ख़राब होता तो मम्मी पिलाते थे और आज हस्बैंड का थोड़ा सा ख़राब हो गया तो मैं इसे बना के दिया था। वो वही खाया था और अभी देखिए यहाँ पर मैं तो पोछा लगाने के लिए आ गई थी, दोनों बेडरूम पे लगा दिया था पोछा और अभी मैं डाइनिंग पे लगा रही हूँ और बेटू यहाँ पर बैठ के टीवी देख रहा है। तो साढ़े नौ से दस के बीच ये जो टाइम होता है इनका टीवी देखने का ही टाइम होता है। आप लोगों को आ, मतलब जब भी मैं होम क्लीन दिखाती हूँ तो वो बैठ के यहाँ पर टीवी देखते हैं, तो इसके इसी टाइम जो है वो टीवी देखते हैं। तो अभी तो स्कूल बंद है तो सुबह सुबह मैं इसको पढ़ने के लिए बिठाती हूँ। उसके पापा ऑफिस जाने के बाद, बट आज उसका पापा थे तो घर पे तो उसके पास ही बैठे थे और ये अभी थोड़ा सा टीवी देखेगा और उसके बाद जो है इलेवन इलेवन थर्टी के करीब थोड़ा सा फ्रूट्स वगैरह खाएगा और उसके बाद ये नहाने जाएगा। तो इसको नहलाने के बाद जो है मैं भी नहाने जाऊंगी। तो उसके पहले देखिए यहाँ पर जो है बेसिन को पहले मैं क्लीन कर लूँगी। तो ये जो बेसिन है आप लोग देख ही रहे हो वाइट कलर का है, तो ये इसको डेली क्लीन करना पड़ता है और हम सब यहाँ पर ही हाथ मुँह वगैरह धोते हैं। तो ये मेरा बालकनी पे है। तो अभी चलिए मैं ये मॉप को अच्छे से वॉश कर लूँगी। ये मॉप जो है नया वाला ही है, आप लोग पहले देखा मतलब थोड़ी देर पहले देखे होंगे कि मैं इसका पैकेजिंग जो है कट कर रही थी और अभी मैं इसे अच्छे से वॉश कर दिया है और अभी पानी को जो है थोड़ा सा मैं झड़ने के लिए रख दिया था, उसके बाद धूप में सूखने के लिए दे दूँगी। बट घर पे जो है ज़्यादा धूप नहीं आते हैं तो भी थोड़ा सा विंडो वगैरह में आते हैं तो उसी में टांग देती हूँ। और अभी चलिए मैं ये कपड़े वगैरह वॉश कर दूँगी, उसके बाद बेटू को नहलाना है और फिर मैं जाऊँगी नहाने। और लंच का प्रिपरेशन तो आधा हो ही गया है, दाल जो है हमारा बन के हो गया है रेडी, सिर्फ जो है राइस पकाना है। और कल रात का एक मिक्स वेज बना के रखी थी और इनके लिए जो है खसखस वगैरह कुछ बना दूँगी थोड़ा सा पतला करके, तो और राइस को जो है पानी में भिगो दूँगी तो वही वो खा लेगा लंच पे। तो चलिए फ्रेंड्स आज का ब्लॉग हम यहीं पर एंड करते हैं। I hope कि आप लोगों को अच्छा लगा है और अच्छा लगे तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Bye bye friends.